हेलो बच्चों, मैं सभी का स्वागत करता हूं physics gyaan mukesh nayak चैनल पे। आज हम लोग बात करने वाले हैं, आपके लिए मैं लेके आया हूं 2022 के लिए सिलेबस। 2021 के लिए सिलेबस ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। पूरा सिलेबस है फिजिक्स वन फिजिक्स टू पूरा के पूरा। आप लोग वो भी वीडियो देखने से कोई लॉस नहीं होने वाला है, लेकिन बच्चों को मोटिवेट करने के लिए स्टूडेंट को लगना चाहिए हमारे लिए भी कोई कुछ कर रहा है 2022 के लिए भी, तो इसलिए इस वीडियो को बनाया जा रहा है। लेकिन इस सीरीज को आपका सपोर्ट की जरूरत है। आप जब तक सपोर्ट नहीं करोगे कुछ फायदा नहीं है, नहीं तो मैं भी निगेटिव हो जाऊंगा। मैंने बोल, मैं बोलूंगा यार ऑलरेडी मेरे इतने वीडियो अपलोड कर चुका हूं तो करने की क्या जरूरत है, लगेगा मुझे ऐसा। तो इसलिए आपको हर स्टूडेंट तक ये वीडियो को शेयर करना है 2022 के बच्चे के लिए, ताकि उनको फायदा हो सके। और मैं भी इस वीडियो में ना इतने खतरनाक कंटेंट दे रहा हूं, जो भी डिसएडवांटेजेस होंगे, कुछ होगा, वो सब कुछ एनालिसिस कर करके टेक्स्ट बुक के हिसाब से आपको आपका बोर्ड और सीईटी 2022 के लिए और बोर्ड 2022 के लिए जो भी सवाल होंगे उसको बहुत ही अच्छे कंटेंट के साथ, कॉन्सेप्ट के साथ प्रेजेंट करने जा रहा हूं। तो शेयर करना है, लाइक करना है, न्यू तो भैया चैनल को ऑब्वियसली सब्सक्राइब तो करना ही पड़ेगा। तो चलो बच्चों, यहां पे Class 12 Physics rotational dynamics का आपको बोर्ड एग्जाम के लिए और सीईटी के लिए दोनों भी काम आएंगे, इतना बढ़िया तरीके से मैं आपको लेने वाला हूं। यह सेकंड वीडियो है, पार्ट टू है हमारा। इसमें आप लोगों को, हम लोगों को circular motion पढ़ा था इसके पहले, जो पार्टिकल मूव हो सरकमफरेंस ऑफ सर्कल, मतलब पार्टिकल जो मूव हो ऐसे सरकमफरेंस ऑफ सर्कल, उसको circular motion बोलते हैं। उसके दो टाइप्स है, यहां पे दोनों टाइप्स को बहुत ही डिटेल में देखने वाले हैं। एक है हमारे पास यूनिफॉर्म circular motion और जो दूसरा है यहां पे वो है नॉन यूनिफॉर्म, है ना, circular motion. ऐसे दो टाइप्स है। इसमें यूनिफॉर्म circular motion क्यों बोलते हैं, नॉन यूनिफॉर्म क्यों बोलते हैं, इसका डिटेल एनालिसिस करेंगे। तो यूनिफॉर्म circular motion मतलब क्या है, जब कोई पार्टिकल्स circular motion में घूमे, इस मोशन के दौरान हमारी स्पीड, देखो मैं वेलोसिटी नहीं बोल रहा हूं बच्चों, स्पीड बोल रहा हूं, दोनों में डिफरेंस करो, वेलोसिटी और स्पीड क्या होता है। बच्चे को लगता है स्पीड और वेलोसिटी सेम है क्या? मैग्नीट्यूड में सेम है, डायरेक्शन के लिए नहीं सेम, क्योंकि मैग्नीट्यूड होता है स्पीड और मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन होता है वेलोसिटी। ये फर्क समझ में आना चाहिए।
तो यहां पे स्पीड कांस्टेंट है। देखो यहां पे स्पीड कैसे समझ में आएगा कि क्या है स्पीड, और स्पीड है 5 मीटर प्रति सेकंड, यहां पे भी 5 मीटर प्रति सेकंड है, यहां पे भी 5 मीटर, कहीं पे भी चेक करो आपको इसकी स्पीड 5 मीटर पर सेकंड आकर दिखती हो इस मोशन के दौरान। इसको हम लोग यूनिफॉर्म circular motion बोलेंगे। ये circular motion में स्पीड यहां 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 कहीं पे भी चेक करोगे तो इसकी स्पीड बोल रहा हूं मैं, वेलोसिटी नहीं, स्पीड सेम हो, कांस्टेंट हो, यूनिफॉर्म हो, इसको यूनिफॉर्म circular motion कहते हैं। इसकी जो वेलोसिटी होती है भैया इस circular motion को tangential होती है। ये tangential देखो यहां पे भी tangential, यहां पे भी tangential, मतलब कोई पत्थर बांध लो रस्सी को और घुमा दो, अगर पत्थर टूट जाता है तो वो tangential ऐसे जाता, ऐसे जाता, ऐसे जाता, यहां पे रहा तो ये ऐसे जाएगा, यहां पे रहे तो ये ऐसा जाएगा। बात समझ में आ रही? तो ये tangential होता है, तो tangential वेलोसिटी होती है। ये जो tangential वेलोसिटी है इसका डायरेक्शन चेंज हो सकता है। मैं वेलोसिटी की बात कर रहा हूं, मतलब इसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है। देखो यहां पे ये है, ऊपर ये है, यहां यहां डायरेक्शन चेंज हो रहा है, लेकिन स्पीड कांस्टेंट है, इसलिए इसको यूनिफॉर्म circular motion कहा है। इसकी tangential वेलोसिटी की डायरेक्शन चेंज हो रहा है हमेशा। डायरेक्शन क्या हो रहा है? चेंज हो रहा है। Tangential वेलोसिटी बोलेंगे, वो चेंज हो रही है। और इस वेलोसिटी चेंज होने का जो कारण है बच्चों वो है सेंट्रीपिटल या रेडियल एक्सेलरेशन। देखो ये इसको रेडियल एक्सेलरेशन बोलते हैं या सेंट्रीपिटल कहते हैं। देखो यहां पे ये, ये क्या करेगा, पत्थर यहां आ गया, डायरेक्शन ये है, अंदर खींचेगा, टूवर्ड होता है, टूवर्ड। यहां पे इसका डायरेक्शन क्यों चेंज हुआ बच्चों मुझे बताओ, ये क्यों हो गया? क्योंकि वो अंदर खींचना चाहता है। अगर यहां से फॉर एग्जांपल ये रहा मेरा सर्कल, यहां पे अगर अंदर खींचने वाला फोर्स ना होता तो मेरा पत्थर सीधा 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 सीधे रास्ते से चले जाता, लेकिन मैंने एक फोर्स लगाया है जो कि सेंटर की तरफ है, वो है सेंट्रीपिटल फोर्स या centripetal acceleration बोलेंगे, रेडियल एक्सेलरेशन बोल सकते हैं आप लोग। Got it? अगर ये सेंटर की तरफ फोर्स ना होता तो ये चीज यहां से यहां ऐसे टर्न ला लेती। देखो ये क्यों जाना चाहता था सीधा, लेकिन उसने क्या बोला, अरे भैया मुझे तो अंदर खींचना है ना तुझे, तो यह अंदर खींच रहा है, इसके कारण उसका देखो डायरेक्शन बदल गया, यहां पे ये डायरेक्शन हो गया, यहां पे ये डायरेक्शन हो गया, ये आ गया यहां पे, इसने सेंटर को खींचा, जैसे सेंटर को खींचेंगे वैसे देखो सेंटर हर समय सेंटर पे खींच रहा है, तो खींचने के कारण ये कारण है centripetal acceleration. इसलिए centripetal acceleration का या रेडियल एक्सेलरेशन का डायरेक्शन है आर ओमेगा स्क्वायर। आप बोलेंगे सर माइनस साइन क्यों लगाई है? क्योंकि बच्चों यहां पे रेडियस जो होता है सेंटर, देखो सर्कल का रेडियस होता है away from centre, away from centre, centre से अवे होता रेडियस, और हमारा Centripetal acceleration toward the centre, दोनों का डायरेक्शन अपोजिट। देखो इसका इधर है रेडियस का और ये है रेडियल एक्सेलरेशन, दोनों का अपोजिट, इसलिए माइनस साइन से, इसलिए इसको माइनस साइन में रखा गया है आर ओमेगा स्क्वायर। बात समझे? इसके और भी फार्मूले इन मैग्नीट्यूड फॉर्म में, मतलब माइनस हो तो प्लस लिख सकते। देखो यहां पे v square by r, r omega square, v omega, ये तीन फार्मूले यहां पे पैदा हो रहे हैं। इससे कैसे होते हैं तो आप लोग देख सकते हैं कि यहां पे आर ओमेगा होता है v, तो डालो यहां पे v omega मिलेगा, ठीक है ना, या ओमेगा की वैल्यू डालो तो मिल जाएगा v, omega की वैल्यू मतलब क्या, v बाय are. तो ये तीनों फार्मूले आपको मिल जाएंगे। क्या पढ़ा हमने? यूनिफॉर्म circular motion मतलब जिसकी स्पीड कांस्टेंट होती है, स्पीड, मैं स्पीड की बात कर रहा हूं, वेलोसिटी की नहीं, उसको यूनिफॉर्म circular motion कहते हैं। यूनिफॉर्म circular motion में यूनिफॉर्म मोशन है मतलब एक्सेलरेशन होगा या ना होगा, तो एक्सेलरेशन होगा। आंसर क्या है? आंसर एक्सेलरेशन होगा। क्यों होगा? क्योंकि इसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है, इसलिए। बच्चे को यही कंफ्यूजन होता है, यूनिफॉर्म circular motion है सर, तो हम तो बोलते हैं कि वेलोसिटी, ये जो है रेट ऑफ चेंज ऑफ, यहां पे वेलोसिटी और स्पीड में क्या फर्क होता है यह समझना बहुत जरूरी है। बच्चों को लगता है यार यहां पे तो v कांस्टेंट है, स्पीड कांस्टेंट है, ऐसा लगता है, ठीक है। हाँ भैया स्पीड कांस्टेंट है लेकिन वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं है, वेलोसिटी चेंज हो रही है। क्यों हो रही है? तो ये रीजन है डायरेक्शन। बात समझ में आ रही है? मतलब यहां पे डायरेक्शन चेंज होने से Centripetal Acceleration, सॉरी हाँ सेंट्रीपिटल या रेडियल एक्सेलरेशन होता है। देखो एक्सेलरेशन के बहुत सारे टाइप है बच्चों, अलग अलग एक्सेलरेशन है। हम लोगों ने देखो Centripetal Acceleration क्यों होता है, किसी ने पूछा तो सीधा कहना है कि सर डायरेक्शन चेंज होने से, डायरेक्शन चेंज होने के कारण। Centripetal Acceleration क्यों हो रहा है? चेंज इन डायरेक्शन, ठीक है। ये बात Centripetal Acceleration ये डायरेक्शन चेंज होने के कारण हो रहा है, नोट डाउन करना मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है, ओके। मतलब यहां पे जो एक्सेलरेशन होने का कारण क्या है? Centripetal Acceleration. ये जो वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज हो रहा है इसके कारण, डायरेक्शन कौन चेंज कर रहा है? रेडियल एक्सेलरेशन, इसके कारण डायरेक्शन चेंज हो रहा है। बहुत डिटेल में लिया भैया, चलो आगे बढ़ते हैं, ज्यादा दिमाग खा लिया बोलना सर आपने तो। एग्जाम्पल, अगर फैन चल रहा है, है ना, मतलब आपने पांच की स्पीड कर दी, ऑन हो गया, कुछ देरी के बाद कांस्टेंट स्पीड से फिरता है, यूनिफॉर्म circular motion है एग्जांपल, या earth revolve around the sun, uniform motion मानते हैं हम लोग। चलो same to same non uniform circular motion, बहुत डिटेल में ले रहा हूं बच्चों आपके लिए, न्यू बैच के लिए बहुत डिटेल में, इससे शायद आपका नीट, जेडब्ल्यू, सीईटी जैसे एग्जाम यू क्रैक करोगे आप, गारंटी के साथ बोल रहा हूं बच्चों। चलो नॉन यूनिफॉर्म circular motion, इसमें एग्जाम्पल क्या दे सकते हैं, फैन का ऑन होना या ऑफ होना। फैन ऑन करने के बाद स्पीड इंक्रीज होती है और ऑफ होने के बाद डिक्रीज होती है, पता है सबको। तो इसका मतलब यहां पे जो स्पीड है यह स्पीड चेंज होती है, यहां पे स्पीड कांस्टेंट ही बच्चों, यहां पे स्पीड चेंज हो रही है। इसी को हम लोग non uniform circular motion, during the motion speed is changes is called as non uniform circular motion example दे सकते हो। कोई टेंशन नहीं इसमें। आप लोगों को यहां पे थोड़ा सा आप लोगों को कुछ बताने वाला हूं। देखो यहां पे तो वेलोसिटी तो चेंज हो रही है बच्चों, देखो इसके कारण तो हो रही है, कोई टेंशन ही नहीं है, लेकिन इसकी स्पीड भी चेंज हो रही है। मतलब यहां पे पांच मीटर था, बढ़ रही है तो मान लो यहां पे दस है, यहां पे पंद्रह है, यहां पे बीस है, तो स्पीड चेंज होने से भी यहां पे जो मोशन को कहा जाता है नॉन यूनिफॉर्म circular motion. एक बात है, ये जो ए आर है इसका मैग्नीट्यूड चेक किया ना तो वो चेंज होता है, इसमें इसका मैग्नीट्यूड सेम रहता था। क्यों सर? स्पीड चेंज होने से ये जो रस्सी है, रस्सी रस्सी है समझो, जो सेंटर की तरफ ये कम ज्यादा होता है, सेंटर की तरफ जो फोर्स है कभी कम कभी ज्यादा होता है, क्योंकि देखो यहां पे इसकी स्पीड बदल रही है। देखो ये जो tangential वेलोसिटी जो है ना, ये डायरेक्शन क्यों चेंज कर रही है, तो centripetal acceleration या रेडियल एक्सेलरेशन दोनों का नाम एक ही है, उसके कारण इसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है। आई विल रिपीट, ये जो tangential वेलोसिटी जो दिख रही है स्टूडेंट, इसका कॉज कौन है? Radial acceleration. अगर ये चेंज होती है तो ये भी चेंज होना चाहिए ना, फिर ये दिमाग चलाओ, ये चेंज हो रही है तो ऑब्वियसली ये भी चेंज होने वाला है, क्योंकि हम लोगों ने इसका formula v square by R लिखा है, तो ऑब्वियसली सेंटर की तरफ का जो फोर्स है कभी ज्यादा होगा कभी कम होगा। जैसे कि यहां पे ये बढ़ गया तो ये भी बढ़ेगा। बात समझ में आ रही है? ये कॉज समझ में आ रहा है क्या कि यहां पे A R is not constant, यहां पे कांस्टेंट नहीं है, ये मैग्नीट्यूड के फॉर्म में बात कर रहा हूं, मैग्नीट्यूड डायरेक्शन की नहीं, ओनली मैग्नीट्यूड। मतलब इसका जो एक्सेलरेशन होगा रेडियल या tangential acceleration यहां पे कांस्टेंट नहीं है। नंबर एक बात, स्पीड चेंज होती है इसलिए इसको नॉन यूनिफॉर्म कहा जाता है। यहां पे ए आर कांस्टेंट नहीं होता है, बात समझे यार, यहां पे कांस्टेंट नहीं होता है। Tangential, तीसरी बात ये होगी, देखो पहली बात, दूसरी बात, तीसरी बात कर रहे हैं नॉन यूनिफॉर्म मोशन के लिए। तो तीसरी जो बात है हम लोग बोल सकते हैं यहां पे एक्सेलरेशन जो चेंज हो रहा है, ये चेंज हो रहा है ना, देखो ना पांच छह, इसको ये कौन सा वेलोसिटी है, tangential वेलोसिटी। तो यहां पे tangential acceleration कहते हैं उसको, यहां पे dv बाय dt, लेकिन t tangential. देखो एक्सेलरेशन अलग अलग होते हैं। रेडियल एक्सेलरेशन किसके कारण, ये रेडियल एक्सेलरेशन मतलब क्या है भैया, ये जो है इसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है, है ना, ये रेडियल एक्सेलरेशन मतलब सेंटर के तरफ जो फोर्स है डायरेक्शन के कारण, डायरेक्शन बताओ, डायरेक्शन कारण रेडियल एक्सेलरेशन हो रहा है। ये जो tangential acceleration है, कौन सा सर, tangential acceleration जो है वो किसके कारण हो रहा है, वेलोसिटी की यहां पे जो भी है मैग्नीट्यूड चेंज हो रहा है। I will repeat, पहला जो है भैया लिख रहा हूं यहां पे, जो सेंट्रीपिटल बोलते हैं बच्चे, centripetal acceleration, या आप लोग इसको और एक कह सकते हैं रेडियल एक्सेलरेशन, इसका कारण ओनली डायरेक्शन चेंज होने से है। देखो इसका डायरेक्शन कभी इधर है, कभी इधर है, कभी इधर है, कभी इधर है, ये डायरेक्शन चेंज होने के कारण centripetal acceleration होता है, ठीक है। Tangential जो एक्सेलरेशन है ये इसका मैग्नीट्यूड पे डिपेंड है, मतलब ये चेंज कर रहा है मैग्नीट्यूड, मतलब स्पीड बोलो, स्पीड चेंज होने से भी बोल सकते हो, है ना। अरे वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड मतलब स्पीड होता है, पांच दस पंद्रह, इसको कहते हैं tangential acceleration. बहुत कंफ्यूजन हो सकता है बच्चों, ध्यान देना है यहां पे, बहुत कंफ्यूजन दायक चीजें हैं, बच्चों को पता ही नहीं होता tangential acceleration मतलब क्या है। तो इसका जो भी मैग्नीट्यूड चेंज हो रहा है पांच पंद्रह दस बीस जो हो रहा है, इसके कारण जो एक्सेलरेशन होता है इसी को हम लोग tangential acceleration कहते हैं। क्या tangential acceleration यहां पे यूनिफॉर्म circular motion में होता है क्या, UCM में होगा क्या? तो आंसर is no, क्योंकि इसका मैग्नीट्यूड चेंज ही नहीं होता है, इसमें होता नहीं भैया, ये इसमें होता नहीं, होता है नॉन यूनिफॉर्म circular motion में ही होने के चांसेस है, क्योंकि ये चांसेस मतलब होता ही होता है, हंड्रेड परसेंट होगा, समझे। ये मैग्नीट्यूड के कारण चेंज हो रहा है, देखो मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी इसके कारण चेंज हो रहा है, ये बात आपको ध्यान देनी है। और ये शायद अलोंग द हो सकता है, थोड़ा सा लिखता हूं और भी, ठीक है, ये बात को ध्यान देना है आप लोगों को। अब ये जो है ये अलोंग हो सकता है या अपोजिट भी हो सकता है, ये जो है अलोंग हो सकता है या अपोजिट हो सकता है। कैसे से समझा दो मुझे, बताओ बच्चों यहां पे, ठीक है, Tangential वेलोसिटी ये है, ये डायरेक्शन है। अगर हमारी बॉडी यहां पे ऐसे घूम रही समझो, ठीक है ना, tangential के लिए ऐसे, ठीक है, ये एंगुलर वेलोसिटी का डायरेक्शन, ये तो पता है आपको, along the axis, axis of, है ना, यहां पे अलोंग द एक्सिस होते हैं theta, omega, alpha, angular displacement, angular velocity, angular acceleration. इस बात पे बात करते हैं। Tangential acceleration अगर ऊपर के डायरेक्शन में हो और फैन ऑन हो, फैन क्या होना चाहिए, ऑन होना चाहिए, मतलब ऑन कर रहे हैं हम लोग, ऑन किए तो स्पीड बढ़ती है, स्पीड बढ़ी तो tangential acceleration का भी डायरेक्शन वेलोसिटी के, tangential वेलोसिटी के डायरेक्शन के अलोंग होता है। कब फैन ऑन होना मतलब स्पीड को मैं ये बात कर रहा हूं यहां पे इंक्रीज करना। अब देखो अगर फैन ऑफ होता है, ऑफ है, स्पीड है, डिक्रीज कर रहा हूं, तो क्या होता है, वेलोसिटी का डायरेक्शन ये होता है, लेकिन एक्सेलरेशन tangential का अपोजिट डायरेक्शन होता है tangential वेलोसिटी से। मतलब ये मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी चेंज होती है, ये अलोंग हो सकती है, आपके बुक्स में दिया है, और अपोजिट भी हो सकती है, हो सकती है, कोई टेंशन नहीं, अलोंग भी हो सकती है या अपोजिट में हो सकती है। तो यहां पे ये फार्मूले हम लोगों को मिले। जैसे मैंने यहां पे ये फार्मूला tangential के लिए लिखा है dvt divided by dt, ये एंगुलर के लिए भी मिल सकता है, alpha is equal to d omega by dt। बात समझ में आ रही है? ये भी फार्मूला और भी थोड़ा सा डिटेल लेते हैं। देखो यूनिफॉर्म circular motion समझ में आ रहा है, क्या क्या हो रहा है, नॉन यूनिफॉर्म, ठीक है। अब देखते हैं थोड़ा सा यहां पे और डिटेल्स में बात करते हैं, और भी बहुत ही जबरदस्त वीडियोस होने वाला बच्चों, ध्यान देना है। इसको हम लोग इस फार्मूले को और डेवलप कर सकते हैं। देखो ओमेगा इज इक्वल टू कल के लेक्चर में twice pi n, relation between angular velocity, linear velocity, angular velocity and frequency का रिलेशन देखा। तो अल्फा को मैं लिख सकता हूं omega two minus omega one divide by two. Change मतलब क्या, फाइनल माइनस इनिशियल, ठीक है। तो इसको लिख सकता हूं ट्वाइस पाई एन टू, देखो ओमेगा टू की value twice pi n one divide by T. तो ट्वाइस पाई को कॉमन निकाल सकता हूं, ये न्यूमेरिकल में काम आता है, ये अल्फा आपको पता होना चाहिए। एंगुलर एक्सेलरेशन अगर फ्रीक्वेंसी, एन मतलब क्या, फ्रीक्वेंसी मतलब रिवॉल्यूशन के बारे में बात कर रहा हूं, इस हिसाब से भी आपको दिया जा सकता है। अब रही लीनियर वेलोसिटी, लीनियर एक्सेलरेशन का डायरेक्शन है, वैसे एंगुलर का भी होगा क्या? आंसर है यस होगा। मतलब अगर आपको पता है कि यहां पे एक्सिस ऑफ रोटेशन समझ रहा हूं मैं, मतलब ये चीज ऐसे प्लेन सरफेस पे और एक्सिस ऐसे ऊपर से है, तो यहां पे थीटा भी होगा, यहां ओमेगा होगा। अगर हमारी बॉडी स्पीड अप कर रही हो, फैन ऑन हो, बॉडी स्पीड अप कर रही है, इंक्रीज कर रही है, तो अल्फा का भी डायरेक्शन वही, सबका डायरेक्शन वही। लेकिन फैन ऑफ हो, स्पीड डिक्रीज हो, तब हमारा यहां पे, यहां पे ओमेगा का डायरेक्शन थीटा का वही, लेकिन अल्फा का अपोजिट टू द ओमेगा होगा, अपोजिट टू द ओमेगा। ठीक है सर, जैसे कि आपने जो एक्सप्लेन कर रहे हो, थोड़ा सा कुछ स्टूडेंट को यहां पे डाउट होने के चांसेस है। क्या डाउट है सर? एक चीज हो सकती है कि स्टूडेंट सोच सकते हैं ऐसे भी कि क्या सर ये जो आप लोग perpendicular to the plane surface को लेते हैं, जो भी ये है डिस्क है, परपेंडिकुलर लेता हूं, क्या हम लोग ऐसा यहां पे ले सकते हैं क्या अल्फा का डायरेक्शन? कोई बॉडी को ऐसा ले सकते हैं क्या? ये बॉडी ऐसे और ऐसे ले सकते हैं क्या? परपेंडिकुलर ही होना जरूरी है क्या? तो इसका आंसर देखते हैं। चलो अब क्या है, मेरी बॉडी कर रही है समझो फॉर एग्जांपल ऐसे रिवॉल्यूशन ऐसे कर रही या ऐसे कर रही, जो भी मानना है, क्लॉकवाइज समझो या एंटी क्लॉकवाइज, ऐसे इस प्लेन सरफेस में, ठीक है। तो यहां पे हमारा ओमेगा है समझो ऐसे, यहां पे ये बॉडी ऐसे मूव कर रही है, ठीक है, ये ऐसे है, तो ये होगा ओमेगा, मतलब ये चीज ऐसे रोटेट कर रही है, ऐसे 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 ऐसे, ठीक है। अगर मैंने ये परपेंडिकुलर नहीं निकालता, या हम लोग ऐसे मान रहे हैं ये कर रही है, या ऐसे जैसे भी मानना मान सकते हैं, तो क्या होगा पता है? तो ये जो चीज है ये ऐसे ऐसे रोटेट करते करते ऐसे भी रोटेट करेगी, फिर ये ऐसे ऐसे। क्यों? इसके दो कंपोनेंट होते भैया, एक कंपोनेंट होता है ये और एक कंपोनेंट ये, पता है ना, रिजल्ट करना, ये रिजल्टेंट है हमारा भैया। फोर्स तो दोनों तरफ से लग रहे, लेकिन इसका रिजल्ट ये था, ठीक है। तो एक इधर जिसके साथ थीटा वो कॉस थीटा, तो ये आर कॉस थीटा होता है, ये, ये आर साइन थीटा होता है। तो ये बॉडी क्या करेगी, मतलब ये तो ऐसे रोटेट करते करते ये ऐसे भी रोटेट करेगी, ऐसे ऐसे ऐसे। मतलब आपके सामने मैं कुछ एक बुक्स लाऊंगा ताकि आपको समझ में आएगा। एक्चुअल में मेरी बॉडी ऐसे रोटेट कर रही थी, ऐसे, ठीक है, ये, ये रोटेट कर रही थी, लेकिन साथ में ऐसे भी कर रही है अभी, मतलब ये ऐसे तो रोटेट कर रही थी, ये, ये ऐसे तो रोटेट कर रही है, ठीक है, ये देखो एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। लेकिन इस फोर्स के कारण क्या होगा कि ये जो चीज है भैया यहां पे हमारा इस रिजल्टेंट के कारण ये ऐसे ऐसे करते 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 ये कुछ ऐसे भी करेगी, जूम जूम ऐसे चलेगी। तो क्या दोनों तरफ चलेगी? यहां पे हमारी बॉडी ऐसे भी चली ऐसे, तो ये पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए भैया हम लोग जो भी ये ले रहे हैं डायरेक्शन परपेंडिकुलर, यही सही होगा, ये गलत होता है। जो आपके इसमें, आ, डू you know के लिए जो दिया है उसका एक्सप्लेनेशन ये बात समझे। तो ये था यूनिफॉर्म नॉन यूनिफॉर्म, मैंने डिटेल में लेने की कोशिश की है। चलो इसके बाद में थोड़ा सा न्यूमेरिकल के बारे में बात करते हैं कि क्या न्यूमेरिकल दिया आपके बुक्स में।
थोड़ा सा टेबल, लास्ट का टेबल दिखने के लिए बोले जो चैप्टर के पीछे है, इक्वेशन ऑफ ट्रांसलेशन, मतलब जो स्ट्रेट लाइन में जो मूव होते हैं ना, उसके लिए इक्वेशन लिखे। एवरेज निकालने का कितनी वेलोसिटी, देखो मेरी गड्डी चलेगी जूम चलेगी, जैसे ही चलेगी इनिशियल होगी, पहला गियर, दूसरा गियर, तीसरा, बाद में फाइनली एक गियर होगा हमारा पांचवा, चौथा, जो भी गड्डी का आपके टू व्हीलर फोर व्हीलर डिपेंड। तो इनिशियल प्लस फाइनल कितनी वेलोसिटी डिवाइड बाय टू, इसको कहते हैं एवरेज। इनिशियल कितनी थी, फाइनल कितनी है, डिवाइड बाय टू करो, एवरेज मिलेगी। एक्सेलरेशन क्या होता है, डीवी बाई डी टी। ये क्या है, चेंज है, तो फाइनल वेलोसिटी अलग होगी, इनिशियल अलग होगी, मुझे इसका रेट निकालना है डिवाइड बाय टाइम। तो इसी को अगर हम लोगों ने यहां पे एटी होगा, देखो अगर इसका सोचा जाए तो a is equal to v minus u divide by t है, तो ये एटी होगा, v minus you होगा, तो ये v निकालना है तो u इधर प्लस होगा एटी, मिल गया इक्वेशन, समझे। ये एवरेज, एवरेज वेलोसिटी निकालना है तो क्या करोगे, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। तो s is equal to v average into t। V average क्या है, u plus v by two into t। तो मैंने काम किया फिर कि इसको सॉल्व करने की कोशिश की। कैसे सॉल्व करोगे, s is equal to देखो u plus v divide by two into t, ठीक है। तो मैंने काम किया s is equal to इस टू को इधर ले लिया, समझे। यहां पे हम लोग काम कर सकते हैं क्या कि यहां पे u t plus v t, सही है, ऐसे कर सकते हैं। तो और भी काम क्या कर सकते हैं हम लोग, तो यहां पे मुझे यस निकालना था ना, तो एक काम करते हैं divide by two as it is, divide by two as it is. यहां पे v की वैल्यू भी डाल सकते हैं क्या, है ना, v is equal to क्या है यहाँ पे देखो s is equal to u t, v की वैल्यू ये मेरे ख्याल से u plus ए टी है ना, मल्टीप्लाई t, ये डिवाइडेड बाय टू। तो s is equal to यहां पे सॉल्व करना पड़ेगा उसको u t plus u, सही है, यू टी टी क्योंकि मल्टीप्लिकेशन कर रहा हूं, plus a t square divide by two है। तो मुझे लगता है कि s is equal to twice u t by two, यहाँ पे half a t square, two से टू मर गया, मिल गया इक्वेशन। देखो u t plus u t plus half a t square, और ये थर्ड काइनेमेटिकली इक्वेशन है। Got it. अब इसको एंगुलर फॉर्म में लिखना है भैया। ये थे लीनियर, ये पूरे लीनियर मैंने आपको kinematical equation already plane in motion 11 chapter में पढ़ाया था। हम लोग अभी रोटेशनल के लिए लिखने वाले, रोटेशनल के लिए। देखो बात समझना, पहले मैं आपको एनालॉजी लिख के दे रहा हूं। इनिशियल u के जगह पे ओमेगा लिखेंगे, v final velocity के लिए आपके बुक्स में जो लिखा वही लिख के देता ताकि तकलीफ ना हो जाए। चलो इसके लिए ओमेगा नॉट, इसके लिए ओमेगा, ठीक है। बाद में ए के जगह पे अल्फा होगा, ओके सर, और कौन सी टर्म है, यस के जगह पे थीटा होगा एंगुलर के फॉर्म में, बाकी मुझे लगता कुछ भी नहीं है, चारों टर्म से। चलो एवरेज, ओमेगा एवरेज, चलो यू के जगह पे ओमेगा नॉट, वी के जगह पे ओमेगा, टू तो नंबर है एज इट इज, ये वन। चलो टू के बारे में ए के जगह पे अल्फा, डी, वी के जगह पे omega divide by time as it is, is equal to V के जगह पे ओमेगा, यू के जगह पे ओमेगा नॉट और time as it is, time को रखा, इसके जगह पे ओमेगा, इसके जगह पे ओमेगा है ना, u plus A T, U A T मतलब अल्फा टी हो गया ये second kinematical. Third equation, S, S के जगह पे थीटा, we के एवरेज, तो यहां पे होगा हमारे पास ओमेगा एवरेज टी, तो यहां पे theta is equal to U मतलब omega naught omega by two और टी एज इट इज, तो यस मतलब थीटा, यहां पे omega naught T plus half alpha T square. बात समझे, कोई टेंशन है? ओके, ये जो है omega square omega naught square twice alpha theta, समझे? ये हो गया आपके रोटेशनल में लिखना है, ये अगर ट्रांसलेशन मोशन तो ये लिखेंगे। एक न्यूमेरिकल है, बढ़ते आगे, बहुत इजी है, चलो नोट डाउन करें फटाफट, आगे बढ़ना है हम लोगों को। चलो नेक्स्ट सवाल है, आपके बुक्स में दिया है, पेज नंबर भी बताता, टू नंबर का पेज है। इस पे पहला एग्जांपल है, फैन है, रोटेट हो रहा है एक मिनट में नब्बे बार, नाइंटी आरपीएम मतलब रिवॉल्यूशन पर मिनट घूम रहा है एक मिनट में नब्बे बार, नाइंटी टाइम, जुम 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 जुम, समझे? बाद में स्विच ऑफ किया गया इस फैन को, और बाद में इक्कीस रिवॉल्यूशन होने के बाद, मतलब फैन ऑफ करने के बाद उसने इक्कीस रिवॉल्यूशन किए, एक दो तीन चार ऐसे इक्कीस, बाद में स्टॉप हो चुका है वो। कैलकुलेट द टाइम निकालना है, तो वो कितने मिनट के बाद, सेकंड के बाद वो ऑफ हो चुका है, ये निकालना है। सबसे पहले मैं आप लोगों को यहां पे थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर कर दूं कि ये जो फैन है इसको पहले गिवन डेटा लिखेंगे। देखो इनिशियली इसलिए एन नॉट, क्योंकि ओमेगा नॉट लिखते हैं इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी इनिशियली वो, तो वो है नब्बे आरपीएम।
आपको आरपीएस में करना पड़ता है। आरपीएस का मतलब क्या सर? आरपीएस मतलब रिवॉल्यूशन पर सेकंड, क्योंकि सेकंड ऐसा यूनिट है, मिनट यूनिट नहीं है। जीरो जीरो गेट भी कैंसल, तो एन नॉट ये होगा सिक्स वन जा, थर्टी हो गए सिक्स फाइव जा। और आरपीएस का मतलब ही हर्ट्ज, क्योंकि ये यूनिट है फ्रीक्वेंसी का। आरपीएस का मतलब ही हर्ट्ज, एक सेकंड में कितनी रिवॉल्यूशन करना है। जैसे एक मिनट में नब्बे बार, तो एक सेकंड में डेढ़ बार कर रहा है, इसका मतलब ये है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये स्विच ऑफ हो चुका है, मतलब यहां पे मुझे पहले ओमेगा नॉट निकालेंगे, और रिलेशन बिटवीन पता है एंगुलर वेलोसिटी एंड फ्रीक्वेंसी का, ट्वाइस पाई एन नॉट। तो omega naught twice pi N naught मतलब 1.5, तो ओमेगा नॉट डेढ़ गुना दो तीन होते हैं, और इसका यूनिट होता है रेडियन पर सेकंड। याद रखना बच्चों, रेडियन पर सेकंड। अब जो फाइनली ओमेगा है वो स्टॉप हो चुका है फैन, मतलब जीरो हो गई उसकी angular velocity radian per second, zero हो चुकी, कोई टेंशन नहीं है। उसके बाद में नंबर्स ऑफ रिवॉल्यूशन जो 21 रिवॉल्यूशंस कर रहा है, मतलब मुझे थीटा निकालना पड़ेगा। थीटा मतलब क्या होता है, देखो ये फैन रिवॉल्व कर रहा है, जूम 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 जूम, ये तो ऐसे रिवॉल्यूशन जो है 21 बार कर चुका है। और मुझे थीटा निकालने के लिए, ये थीटा निकालने के लिए फार्मूला होता है student, theta is equal to twice pi N. तो थीटा निकालेंगे तो ट्वाइस पाई एन की वैल्यू मेरे पास 21 दी वाली है, 21 मतलब थीटा इज इक्वल टू 21 गुना दो बयालीस पाई, और इसका यूनिट होता है रेडियन। हमने अभी तक डेटा कलेक्ट कर चुके बच्चों, डेटा कलेक्शन किया हमने। अब हम लोग फार्मूला इस्तेमाल करेंगे। एक्चुअल में formula omega final minus initial divide by time, ये एक फार्मूला है, और एक अल्फा का फार्मूला एंगुलर निकालने से, क्योंकि यहां पे हम लोगों को पता है कि इसकी वैल्यू अल्फा की वैल्यू एक है और एक अल्फा की वैल्यू है, क्योंकि एक्सेलरेशन हो रहा है यहां पे। और एक फार्मूला होता है एस इज इक्वल टू, नहीं थीटा के फॉर्म में लिखो ना, थीटा इज इक्वल टू ये one by two alpha T square, समझे? तो मुझे अल्फा निकालना है, तो एक काम करते पहले थीटा ये इधर आ गए तो ओमेगा नॉट टी है ना, या ट्वाइस थीटा करते पहले, नहीं एक मिनट काम करते पहले, सबसे पहले कि इसको इधर लाना है, है ना, तो theta minus omega naught T half alpha T square, तो ये आएगा इधर तो ट्वाइस थीटा, ठीक है, यहां पे minus twice omega two T, यहां पे रहेगा अल्फा, ये टी स्क्वायर।
तो ये भी फार्मूला डाल सकते थे यहां पे, लेकिन थोड़ी सी जरा सी गड़बड़ है इसमें, देखते हैं क्या है। तो एक काम करते हैं, ये फार्मूला ना इस्तेमाल करते हुए ये करेंगे, कौन सा, v square is equal to u square plus twice s. तो देखो इसका एनालॉगी ये एंगुलर फॉर्म में, तो एक काम करते हैं omega square omega naught square twice alpha theta. तो ये अल्फा निकालना है तो डिवाइड बाय ट्वाइस थीटा आएगा। सही है बच्चों, बात समझ में आ रही है? तो ये अल्फा की वैल्यू निकालिए, ये अल्फा की वैल्यू डाल रहे हैं हम लोग। तो यहां पे ये जो फार्मूला है, तो अल्फा, इसका फार्मूला एक्चुअल में ये है, और दूसरा एक फार्मूला है अल्फा का, वो है omega square minus omega naught square divided by twice theta. तो ये अल्फा की वैल्यू पुटअप कर दो इसके जगह पे, तो ये है omega minus omega naught by T, omega square omega naught square divide by twice theta. Omega कितना है यार मेरे पास, ओमेगा तो जीरो है सर। ओमेगा नॉट कितना है सर, ओमेगा नॉट मेरे पास थ्री पाई है, डिवाइडेड बाय टाइम कुछ दिया है नहीं, टाइम निकालना है मुझे सर, टाइम तो निकालना है। Okay, omega square, omega zero का स्क्वायर जीरो होगा, माइनस ओमेगा नॉट थ्री पाई का स्क्वायर है, देखो थ्री पाई का स्क्वायर डिवाइडेड बाय टू, और थीटा कितना है बयालीस पाई, सही है। चलो आगे बढ़ते हैं, उसको सॉल्व करना है हम लोगों का भी। तो यहां पे three pi minus divided by T, ये जीरो तो ये, तो minus nine pi square divided by two multiply forty two pi. मुझे लगता है एक पाई एक पाई मर गया यहां पे, यहां से ये पाई मरेगा, माइनस माइनस प्लस होगा, ये होगा थ्री जा, सही है। अगर इन टर्म को टी को यहां रख दूं इधर मल्टीप्लाई, तो इधर आने के बाद ये हो गए कितने भैया, यहां पे मुझे लगता है कि ये हो गए फोर और ये 84 डिवाइडेड बाय थ्री। बात समझ में आ रही है? ये टी गया इधर, इसको उल्टा करना पड़ेगा ना, तो देखो ना 84 क्यों लिखा, दोनों का मल्टीप्लिकेशन डिवाइड बाय थ्री, तो t is equal to three two जा सिक्स, टू बाकी है, सही है, सही है ना, तो ये एट जा, तो सेकंड इतना टाइम 21 रिवॉल्यूशन का मतलब ये है कि t is equal to 28 second, मतलब क्या है कि जो रिवॉल्यूशन हो रहे कितने फैन ऑफ करने के बाद 21, कैसे 1 2 3 4 5 6 7 8 21, तो ये बाद में स्टॉप हो चुका है फैन, तो स्टॉप होने में 28 सेकंड लगेंगे फैन बंद करने के बाद। ऐसा नहीं होता कि फैन बंद कर दिया और तुरंत हो गया सर फैन एक सेकंड में, नहीं, कि या जीरो सेकंड में, ऐसे नहीं होता, उसको समय लगता है फैन ऑफ होने में है, मतलब पूरा रोटेशन रोकने के लिए जो समय लगा 28 सेकंड। तो ये थे बच्चों आपके यहाँ पे न्यूमेरिकल। मैंने आज आप लोगों को इस वीडियो में ये पॉइंट कवर किए हैं। आपको पता है कि यूनिफॉर्म circular motion UCM जो कि स्पीड कांस्टेंट होती है, Tangential वेलोसिटी होती है, उसका डायरेक्शन चेंज होता है, इसके कारण एक्सेलरेशन होता है। और एक्सेलरेशन कैसे होता है? निगेटिव, क्योंकि रेडियस का और रेडियस वेक्टर का और centripetal acceleration का अपोजिट डायरेक्शन है, और इसको centripetal acceleration करता है, डायरेक्शन चेंज होने के कारण हो रहा है वो। किसके कारण? Direction change. Non uniform motion, देखो नॉन UCM है, इसमें आपकी स्पीड चेंज होती है, उसके कारण tangential acceleration होता है। हाँ, और एआर मतलब सेंट्रीपिटल या रेडियल एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं होता यहां पे, इसमें होता है, इसमें नहीं होता है। तो इन बातों को मैंने समझाने की कोशिश की है। इसका जो भी वेक्टर डायरेक्शन होता है, जो भी वेक्टर डायरेक्शन जो होता है वह एंगुलर जितने टर्म है वह एक्सिस के अलोंग होते हैं। जैसे पार्टिकल मोशन कर रहा है एंटी क्लॉकवाइज, तो ये ऐसे देखो आपके तरफ, ये ऊपर मतलब आपके तरफ देखो, ये थीटा का डायरेक्शन, एंगुलर वेलोसिटी का डायरेक्शन और अल्फा का एंगुलर एक्सेलरेशन। हाँ, tangential का ये डायरेक्शन होगा अगर स्पीड अप बॉडी कर रही हो तो एक्सेलरेशन, tangential acceleration का वही डायरेक्शन। अगर बॉडी, बॉडी हमारी यहां पे स्पीड कम कर रही हो तो tangential का एक्सेलरेशन का डायरेक्शन ये होता है, अपोजिट होता है। तो इन बातों को समझना है, इनको अच्छी तरह से आप लोगों को करना है। शेयर करो बच्चों, क्योंकि मैं आपको बहुत मेहनत से वीडियो बनाने वाला और बहुत बढ़िया वीडियो लेके आऊंगा, लेकिन शेयर नहीं हुआ तो क्या फायदा बच्चों, क्या करेंगे हम लोग। डबल सिलेबस लेने से कोई मतलब नहीं, ऑलरेडी वीडियो पड़े वाले हैं, देख लेना, वन शॉट है, सब कुछ तैयार है। लेकिन 2000 बच्चे के लिए कोई ना कोई मतलब यार करना चाहिए ना काम, तो इसलिए मैं काम कर रहा हूं आपके लिए। तो आपका काम होता है हर बच्चे तक, 2022 के हर बच्चे तक ये वीडियो को पहुंचाना है। चलो, thank you and best luck for your study and your future plan.